गुरुग्राम में भी हर एक पार्टी लगातार प्रचार में जुटी है। अगर बात की जाए इनेलो प्रत्याशी वीरेंद्र राणा की तो वो भी लगातार प्रचार कर रहे हैं। उनसे खास बातचीत की है हमारे संवाददाता सुनील यादव ने। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा गया खास बातचीत में।
HARYANA में चुनाव 12 मई को होने हैं। हमारे साथ गुरुग्राम लोकसभा से इनेलो प्रत्याशी विरेंद्र राणा जी हैं, इनसे जानते हैं। वीरेंद्र जी, फील्ड में आप जा रहे हैं, क्या कुछ मुद्दे आपके सामने आ रहे हैं और क्या मुद्दों पर आप लोगों के सामने अपने विचार रख रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं अपना?
देखो, अगर आप गुड़गांव लोकसभा सीट की बात करें तो ये तीन डिफरेंट एरियाज हैं इसमें मेन। एक तो मेवात एरिया है, एक अहिरवाल बेल्ट है, एक गुड़गांव शहर है और बादशाहपुर है। हर एक एरिया के कुछ मुद्दे तो सेम है, कुछ डिफरेंट है। आप आ जाइए गुड़गांव के ऊपर। सबसे बड़ी यहाँ समस्या है पोल्यूशन की। आज मैं पाँच छः कंपनीज में लोगों से मिलके आया हूँ और उनकी भी समस्या मैंने सुनी है और अपने भी विजन बताया है, तो उनको काफ़ी कुछ सिमिलर है। इन गुड़गांव जो है, बड़े दुख से कहना पड़ रहा है कि world का मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है।
जो समस्याएं आपने इलाके की, क्षेत्र की, गुड़गांव लोकसभा की जो गिनाई हैं, उनको ख़त्म करने के लिए या उनसे निपटने के लिए आपने कोई प्लान बनाया है? क्या आपका प्लान रहेगा?
आप देखिए, यूथ एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट को ले लीजिए, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को कोई ऐप निकालनी चाहिए, जो भी दसवीं बारहवीं पास ग्रेजुएट लोग हैं वो अपनी रजिस्ट्रेशन कराएं, अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट बताएं कि भाई वो किस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं। फिर आपकी दस हज़ार छोटी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं पूरे गुड़गांव में, आप उनसे जॉब पूलिंग कर लिए, आप ऑनलाइन पोर्टल दे सब अपनी वहाँ पे जॉब्स डालें, जॉब पूलिंग करें। आप देखें इंटरेस्ट कितना है और जॉब्स की रिक्वायरमेंट क्या है, एक तो, और उसके बीच में जो स्किल गैप है छः आठ महीने की कोई ट्रेनिंग्स के थ्रू उसको ब्रिज करके उन लोगों को काम दिलवाने का काम करें। फिर आप जैसे मेवात एरिया में ले लीजिए, आप वहाँ पे कोई ना कोई ऐसा वो लेके आए भाई इंडस्ट्रियल हब, जैसे वहाँ पे जो हाथ का कारीगरी का काम होता है बड़ा अच्छा होता है, वहाँ पे आप जो कपड़े की एक्सपोर्ट यूनिट्स हैं उनका हब बना दीजिए, उनको टैक्स ब्रेक्स दीजिए, वहाँ लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। तो इस तरीके से ना आपको प्रोग्राम्स लाने पड़ेंगे।
आपने मेवात का जिक्र किया कि देश में सबसे पिछड़े इलाकों में इसकी गिनती आती है। शायद आपकी जो चुनाव प्रचार में अधिकतर दौरे जो हैं वो मेवात के भी रहे हैं। क्या वजह मानते हैं कि आज तक मेवात सबसे पिछड़ा हुआ रह गया?
मेरे हिसाब से तो ये जो मेवात का पिछड़ापन है ये दोनों कांग्रेस और बीजेपी की देन है। वहाँ पे जो थोड़े बहुत काम हुए हैं वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी के आईएनएलडी के सरकार के टाइम में हुए हैं। अब मुझे बड़े ऐसे ऐसे दुख से कहना पड़ रहा है कि दस पंद्रह साल से वहाँ पे कोई भी विकास का कार्य नहीं हुआ। तो दोनों कांग्रेस और बीजेपी ये जिम्मेवार है। लोग अब I think इनको बिल्कुल दोनों को नकार रहे हैं। मेवात में तो इनका बहुत ही विरोध है दोनों का, और लोगों का भी ये बात वहाँ पे भी उनको समझ में आ गई कि भी आपको ऐसा कोई चाहिए भी जो आपका अपना हो, आपकी प्रॉब्लम समझ सके और आपका विकास कर सके।
आप चुनौती किसे देख रहे हैं इस पूरे इलेक्शन में, किसे चुनौती रहेगी?
मैं तो मानता हूँ कि भाई जो सिटिंग एमपी हैं उन्हीं से रहेगी, क्योंकि जो कैप्टन अजय यादव जी हैं उनको तो अपने घर में ही नहीं वोट मिल रही। तो अब लोग समझ चुके हैं कि वो रॉयल फैमिली से आते हैं, उनको तो लोगों सिर्फ और सिर्फ वो पंद्रह बीस दिन के लोगों में आने वाले लोग हैं, उसके बाद वो गायब हो जाते हैं।